दोत दुश्मन सब सजण हो एं एको स्वामी आया जी ओ जो किछ करे सो आपे आपे बुद्ध सियान अप कछू न जापे आपनिया संतानों आप सहाई प्रभ भरम भुलावा लाहया जी ओ चरन कमल जन का अधारो आठ पहर राम नाम वपारो सहज अनंद गागें गुन गोविंद रभ नान कुसरव समाया जी परम सत्कार योग सत्संगी जन्नों फते परवान करो वाही गुरुजी का खलसा वाही गुरुजी की फत्र इलाही बौल गुरु अरजन देव सहिव दे माज राग एक सो सत अंगते शशोबित कि जिवेंज में सफर कर दे गए ते सफर कर दियां कर दियां उस दी दया दे पातर बन गए कि नहीं दया गुपावल गुसाईं गुपावल जो धर्ती दा पालन हारे गुसाईं जो धर्ती दा साईं है मालक है क्योंकि धर्ती उसे ने बनाई ब्रह्मंड उसे ने बनाया ते फिर मालक भी होई और उस परिपूरन परमात्मानों मालक भी किस तरह दा खिया है तूं सचा साईं के ऐसा मालक है जो सचा मालक है इस रुखे जमीन ते मालक बहुतन ते मनुख कह देंदा है इस दा मालक मैं हाँ इस बंगले दा मालक मैं हाँ इस जमीन दा मालक मैं हाँ मनुख कह देंदा है ते पंज साल बाद दस साल बाद फिर कोई होर मनुख दावा करदा की मालक मैं हूँ जीड़ा पहला दावा करदा प्यासी दस साल पहला ओगे थे गया केंडल के ओच्छड के चला गया ओ रुहे जमीत और रुखषद कर गया ते होन अज ए मालक है पंज साल बाद आके देखना फिर कोई होर मालक होगेगा तो ए जितने भी मालक है धर्मदी दुनिया विचके देने ए आरदी मालक है अज हन कल पताने जो असली मालक है ओ परिपूर्ण परमात्म है जदो उस मारगते चल दे गए चल दे गए गुरके चरन वसे मन माही मेरे मन दे विच गुरू दे चरन वस गए चरन पो मुराद गुरू दे बोल गुरू दा उबदेश मेरे दिल विच वस गया गुरू दे बोल हिर दे विच वस जान बस एही साधना है एही धार्मिक दुनिया है के गुरू दे बोल हिर दे विच वस जान और जीवन बदल जाए पर के ते ऐसा नहो है कल भी सुन दे पैसे ते अज भी सुन रहे हैं फिर कल भी सुनांगे जे समा मिल गया था और इसे तना सी चल रहे हैं इसे तना चल रहे हैं बाव कल भी सुने कथा अज भी सुने कल भी सुनांगे एक साल पहला भी सुने सी फिर भी सुन दे रहा है एक वर्तल हो गया है एक गोलाकार जीवन हो गया कल भी आए सी अजवी आए है कल भी आँगे जिस तरह कल सुने सी कथा अजवी उसे तरह सुन रहे हैं कल भी इसे तरह सुना गया तो इसनों एक आलम ने किया कि चलने को तु चल रहा हूँ और इसकी मुझे ख़वर नहीं है कि मैं सफर में हूँ या मेरी मंजिल सफर में है चलने को तु चल रहा हूँ और इसकी ख़वर नहीं है कि मैं सफर दे विचां जब मंजल सफर दे विच है जे किदरे अप जी जगरत अवस्ता विचो जग रेयो और जगदे जगदे सुन रेयो जगदे जगदे तुसी सफर कर डेयो जगदे जगदे तुसी जीवन बिता रेयो ता तुसी सफर विचो और जे किदरे तुसी अख्खां बंद करके गुस्ता की माफ जिसनों कहन दें मूर्शा, ने, बेहोशी, बस बेहोशी विच ही सुन दे रहे, बेहोशी विच ही तुर दे रहे, बेहोशी विच ही जीवन यत्रा खत्म हो गई, बेहोशी विच ही फिर नमाजी हो ना गिया जे इस तरह चल रहे हैं तो फिर खिमा करना एच चलना नहीं हो है जेड़ा एक कोलूदा बैल होंदा है सफर उभी करदा पिया है ते ओ कोलूदा बलद की सोचदा है कि होन मैं एक किलोमीटर सफर तै कर लिया होन मैं दो किलोमीटर सफर तै कर लिया बहुत तेर हो गई है गंटा हो गया दो गंटे हो गए पंज गंटे हो गए फिर शावनू ओकी कंदा है पता नहीं कितने सारे पिंड मैं छटके आ गया कितने सारे शहर मैं छटके आ गया हूं अतना सफर कीता है थाक भी गया पर जदो मालिक उस बलद दिया अख़ाँ खुल दा है क्योंकि अख़ाँ ते पट्टी बनने हो दिया अख़ाँ दिया बंद हो दिया हने जदो उ़ पर्दा हटदा है उस दा ति फिर अशी देख दे आँ कि बैल चलिया ता बहुत पर पहुंचिया किते भी नहीं चलिया ता बहुत सारा दिन बीत गिया चल दिया चल दिया चल दिया पर एक पिंडनुता की छड़ेगा और उसे ही मारग ते वार वार गुमदा जा रही है साधी जिंदगी दा सफर किते इस तरह दाता नहीं है उत्थे गुम रहे हैं जो कल कीता से अजवी ओही कर दे पैयां कल भी ग्रोध कीता से अजवी करांगे कल भी हमकार दी बोली बोली अजवी बोलांगे कल भी निंदा कीती अजवी करांगे आनवाडे कल्दे विच ओही खेड़ खेड़ आंगे जो अज खेड़ खेड़ रहे हैं पिर ओही गला हुई हाँ अनन्द ताह है जेकर सफर कर दे कर दे कुछ पिंड वाकी छड़ के निकल जाओ किसे दिन कव के अज क्रोध दे पिंड विचड़ देता है किसे दिन कव अज इरखा दे पिंड विचड़ देता है किसे दिन कव अज लोब दे पिंड विचड़ देता है किसे दिन कव हुन हंकार दी सीमा भी हुन पार करके आ गया बस मंजले मकसूद बहुत गरीब है बहुत नेड़ है इसनों कंदेने महा अनन्द जीवन जी के देख लेया जो जीवन असी जी रहे हैं आप जीनों सार्यानों अनुबव है इस जीवन दा पर एक जीवन होर भी है एक दुनिया होर भी है किदर उस जीवन उस दुनिया दे बारे उस जहां दे बारे भी जी किदर सोच लेया उस ता अनन्द बड़ अलोकिक है और मैं कई दफ़ा अर्ज करना कि ए जीवन ता आप जी जी रहे हो ए दुनिया ता आप जी देख चुके हो बावे ओ धर्मदी दुनिया नो छड़ के ओ राजनेतिक दुनिया है ओ आर्थिक दुनिया है ओ समाजिक दुनिया है आप जिने सब कुछ देख लिया दान भी देख लिया समाजिक दुनिया भी देख लिया राजनेतिक दुनिया भी देख लिया पर एक दुनिया धर्म दियो भी देखो, येकीनन कहनदा, जिए जीवन विच अनद ना आवे, तो वापिस आ जाना, क्योंकि आर्थिक दुनिया तो किते गई नहीं, राजनेतिक दुनिया किते गई नहीं, आप जी जिस्तरा जी रहो जी सकते। जीकर धर्म दी दुनिया धे विच अनद ना आवे, वापिस आ जाना, पर ऐसा कदे शोनिया है, कि मैं बूँआ तन खोलिया, पर सुरज दा परकाश नहीं आया मेरे घर, मैं दीवा तन जगाया, पर मेरे घर विच परकाश नहीं होया, ऐसा मेरे ख्याल धे विच अजे तक न मनुख जिकर अपने दिल दा भूआ खोले मन दा भूआ खोले और निरंकार दा प्रकाश ना आवे ऐसा होई ने सकता नहीं हो सकता और एक ख्याल रखना जिकर दर्वाजा बंद है ता ऐसा नहीं कि सूरज दिया किर्णा वापिस चलिया गियाने उत्थे खड़ियाने रोज आके उत्थे खड़ियाने रोज आपजी दे घर दे बुवे ते आके खड़ियाने ते फिर दस तक देंदियाने तो बुआ खोले बुआ खोले भावे अजनन सही हजार हजार साल बीत जान सूरज दिया किर्णा उसे तरह रोज आउन गिया रोज जिस तन बुभा खोलेगा उस तन प्रिकास हो जाएगा गुरू दे इलाही बोल भी आप जी दे हिरदे विज़ तकराण देने है रोज तकराण देने है पर जे कर तुम दिलदा बुभा खोलदा इता ही नहीं तो फिर उदे विज़ दोश किस्ता है आन देख दफ़ा एक इलाही किरन एक दफ़ा आन दे फिर देखना धर्मदी दुनिया दे विच जिड़े पाँच गए उना दी एक बहुत वड़ी एक मजबूरी ओन दी है करुणा करके ओ किस तरह क्योंकि वास्तवदे विच जिड़ा धर्मदी दुनिया विच पाँच गया नहीं ता धर्मदी दुनिया दे विच अडंबर भी बहुत ने बहुत ने और ओ जो धर्मदी दुनिया दे विच अडंबर कीता गया है तो गुस्ता की माफ ओ बस एक कोई है कि धन कठा कर लिए इस तो वद कुछ नहीं है जहां शहरत कठी कर लिए इस तो वद कुछ नहीं है जो धारम दा अडंबर कर दा खोन जी दा धारम दी दोनिया विच पाँच गया ओदे विच करुणा की पैदा हों दी है वो कर्मा देखना एक उधारन दे रहें केंदेने के एक बादिशानों किसे ने कह देता कि अजदी तरीक विच एक ऐसा बच्चा होएगा और इसे शहर दे विच कि जिसने तेरा कतल कर देना है तेनों मार देना बादिशान केंदा है और एक बच्चा ऐसा होएगा जिड़ा मेरा कतल करेगा वो केड़ा बच्चा है मैं उसे नूँ और नहीं मार दमा पर नहीं उसती ख़वर नहीं है वो केड़ा बच्चा है बादिशान केंदा है जे होन सारे ही बच्चे में मार दमा जिड़े अज पैदा होए ने इस मौरत विच ये भी ठीक नहीं होईगा बहुत वड़ा गुना होईगा मैं एक कम करना इस मौरत विच जितने भी बच्चियाने जनम लेया मैं सारियानों कैद कर लेना तेखाने विच जमीन दिथल ले तेखाना उत्थे में उन्हानों कैद कर लेना उन्हादी परविश में ठीक कर दार्मा दो साल तिन साल चार साल ते जिदों उस शाने हो जानगे फिर अपने आप ही भोजन करनगे अपने आप ही रेंड़े पर रेंड़े तेखाने देविच जिए इसे तरह कीता है जितने भी बच्चे संसार्यानों तेखाने विच गैद कर ले है उन्हादी ठीक परविश हों दी है उन्हानों भोजन भी मिलदा है तो ठीक उन्हादा जीवन बतीत हो रहा है तो जदों उच बच्चे चार-पँच साल दे उन्हें फिर परविश बार आजान देने, अपने आप बोजन खान गे, अपने आप बनान गे, सब कुछ चिक कहने, जदों समा होया, दस सालां दा, दस साल बीत गए, तो एक बच्चा उन्हों दे विच देखदा है, की देखदा है, कि उस तैखाने दे ऊपर जिड़ा, एक छोटा जिए, एक दौार समझ लगो, एक छोटी जी विंडो समझ लगो जितों हवा आं दी है, तो उस वल उस तैखान दी है, उस तो पहला समझ देखदा एही संसार है, क्योंकि बच्चपन तो ही उत्धे रह रहे हैं, एही संसार है, इस तो बड़ा कोई संसार ने, एही दुनिया है, इस ओ बच्चा की करदा सी जदों देखदा सी ते बाहर दे लोकां दी परशाई अंदर अंदी सी ते ओ बच्चा परशाई वल तकदा सी ते सोचदा सी एक की है इसनों की करदे ने ए आवी रहने जावी रहने पर पकड़ विच नहीं आ रहे ने एकीन है पर इतनी समझा गई कि सब कुछ तस्वीर जड़ी आ रही है और इस पासे तुहारी है और बच्चे ने की की ता मौका पाके और उस अस्तानतों निकल गया मैं बाहर दी दुनिया देखा हूँ बहुत मैंनत की ती इमद की ती तापट की ती मैं बाहर देखा जड़ों वो बच्चा बाहर दी दुनिया देखदा है है राण हो जाना एकी इतना वड़ा संसार इतनी वड़ी दुनिया इतनी चहल पैल इतना अनंद ते असी ता उसे नो ही दुनिया समझ के बैठे सी ते ता बहुत कमाल दी दुनिया मन बड़ा कुश होげ जदो उसना मन खुश होげ ते उसने दिल बीचे करूना पैदा हुई करूना ये पैदा हुई काश मे अपड़े मित्रानों भी लेके आमअबाल एदुनिया उनों भी दिखाऊ है के एक होर भी दुनिया है चल के देखो ओ बच्चा फिर वापिस सौंदा है ते सारिया नो बिठा के कहनदा है के गल गौर करके सौंदना ते गौर करके समझ न जिसनों तुसी दुनिया समझ के बैठे हो ते खाना इस दुनिया नहीं तो फिर की है कहनद लगे एक कैद खाना है एक दुनिया नहीं है एक कैद खाना है जेकर तुसी होर दुनिया देखना चांदे हो ता मेरे नाल चलो ते ओ बच्चे की कहनदे ने कहनदे लगदा है ते पागल होगी है इस दुनिया तो बड़ी दुनिया केड़ी है मौजदे नाड लंगर चख दे हैं मौजदे नाड सौजाने हैं जो जी करदा है गला बातां करदे हैं एक किस दुनिया दिगल करदा पिया है ओ बच्चा वार वार कहनदा है एक होर भी दुनिया है एक होर भी दुनिया है जितनी दफ़ा उसने किया उसने गल एक दिन ता सोनी नहीं पर ओ पकार दा रहे है पकार दा रहे है दोजे दिन भी पकार दा रहे है बच्चिया ने किया इसने सड़ा चैन खराब कर दिता है इसने सड़ी नेद खराब कर दिती है रात नों भी उठके केंदा रिंदा एक होर भी दुनिया है एक होर भी दुनिया है सन्वे सोनी नहीं देंदा पर ओ तब अच्छा है करुना हो दे माने बिच तीजे दिन फिर कहनदा है एक होर भी दुनिया है एक होर भी दुनिया है नानक कहत पकार के गहो प्रभूशर ना पकार पकार के कह रहे ने एक और भी दुनिया है एक और भी दुनिया केंदे ने तीजे दिने की होया सारे बच्चियां ने मिलके और उसनों मार देता कि एस अड़ा चैन खराब करना पे आए खतम करना उसनों एही कारण है कि पकता नों तसिये दिते गए एही कारण है रेबरी पुर्शा नों जहर दिता गया एही कारण है संता मा पुर्शा नों सूली ते चाड़िया गया और एही कारण है कि अवतारी पेगंबरा नो चौराहे ते बिठा के कतल कर देता एही कारण है कि गुरु साहिबान नो तती तवीते बिठाया एही का वो जगारे सी कि एक होर भी दुनिया है बर ये नहीं जगबारे सी केंदे सी सब कुछ तो ठीक है बहुत ही सोनी खुराक मिल दी है बहुत सोने कपड़े मिल देने बहुत ही अच्छा जीवन है पर गुस्ता की माफ एं नहीं समझ रहे हैं कि इसी बंदन भी जाओ इसी कैदीया किस तरहएं दे कैदीया एक काम की है करोध की है लोब की है महो की है एक कैद है बस कैद भी जहीं बढ़ थे हो है इस कैद चुबार निकलो नाम जब गे तो साहिब जी कंद्या ने अंगी कार किया तिन करते दुख का डेरा धाया जी जदो इस मारगते में तुरिया ते मेरे दाते ने मेनों अंगी कार कर लिया कबूल कर लिया परवान कर लिया और जीवन दे विच जिड़ा दुखा दा डेरा सी और धाय गया खत्म हो गए क्योंकि केड़ा दुख किस वे ले आ जाए पता नहीं कोई पता नहीं कल दी एक घटना वापरी है मुकरजी पारक गुरधारे विच के संगत बैठी है गुरु के कीरतन है कीरतन करदे पहने और एक प्रेमी है जो हर रोज सवेर दी हाजरी ते शाम दी हाजरी नित भरदा है ते अज ओ आये ने बैठे ने मन विच ख्यां लाया मैं घर जामा इश्नान करा कपड़े होर नमे पाके आ घर जांदा है इश्नान करके कपड़े नमे पाके आंदा है और बैठदा है और कीरतन सुन दा है कीरतन सुन दियां सुन दियां आप जीनों ये भी खबर है उने ही एक गुर्मुक प्यारा आर्या सी गुर्दवारी में बैठांगा मत्था टेकांगा ठोकर लगी चोट लगी सिरते वापिस से लेगी अपने ही संगत्दा प्रेमी खबर नहीं है एक साथ अभी पता नहीं होंदा और गुस्ता की माफ जदों घरों से निकले हैं गुर्दवारे तक पहुँच पामांगे नहीं पहुँच पामांगे पता नहीं है इसे करके जदों नमा सूरज निकले तनवाद करिया करो हे प्रभू तेरा शुकर है तेरा शुकर है जदों साथे सामने बोजन आवे लंगर आवे कहा करो हे दातिया तेरा शुकर है तेरा शुकर है और वाकि ही जदों सें गहरी नेद विच सोन वासते जाने हां शुकराना करिया करो हे प्रभु आजदा जीवन आजदा दिन बतीतो या उन गहरी नेद विच जा रहे हां सवेर दा पता नहीं अक खुले कि ना खुले पता नहीं दे आक खुल गई फिर तेरी बंदगी करांगे फिर तेरी गीत गांगे और जे किदरे आक नहीं खुली ता फिर देऊ सजन असी सड़ियां जो हुवे साहब सियोमे फिर सुहले दे पाठ करके गीत गांके सोझा जानदा है हुड कोई गल है अक खुली ता फिर गामांगे नहीं ता फिर सिद्धे तरिदर दे तो इस तरह कदम कदमते शुकराना कदम कदमते फिर मानतन वसिया सचा सोई ओ जो सचा मालक है जिस दी होंद सची है जो कदे मिटे आ नहीं हैं भी होसी जाए न जासी रचना चिन रचाए ओ सचा है जदो ओ सचा मन विच वस गया बिखडा थान न दिसे कोई फिर आउगट घाटी है यह नहीं बिखडा थान है यह नहीं कोईकि ओ वस गया मेरे हिर देविज़ कुछ प्रेमी पुछने ने ओ वसेगा किस तरह हो ओ पकडविज किस तरह आएगा ओ अपजी ते कोल ही है तो अपजी तो दूर नहीं है ओ कदे भी दूर नहीं होया कदे भी दूर नहीं है पर ओ वखरी गल है अपजी ता दिहान उस तरफ नहीं गया ओ वखरी गल है ध्यान फिर किते है ध्यान किते होर पासे होर पासे और जिथे ध्यान ना होए अक्सर ओ चीज विसर जांदी है गर विच सब किज पेया है कह देने हैं कि ओ शै किते पई है मनों को कह देना है मेरे गर विच ही है पर ध्यान तो उत्री होई है पता नहीं किते पई है ध्यान विच नहीं है पर हाँ है जरूर पर ध्यान विच नहीं है ते मनुक फिर की करदा है कि जदों उदी सफाई करदा है घर दी ते ओ वस्तु सामने जिस पेंदी ए पई है जदों सफाई की ते घर दी वस्तु मिल गई और कुछ वस्तुवां ऐसियां ने जो आप जी नूँ पता है कित्थे पैने जो मैं एई अर्ज करें आप जी दे गेने कित्थे पैने मैं गल कीती है आप जी दे चेतना पहुंच गई फलानी थांते पैने पहुंच गई आप जी दी ती जो उरी किते पई है ध्यान पहुंच गया हाँ उत्थे और कईता प्यारे ऐसे भी ओनगे जिनादे सामने गिनती भी आ गई होगी मेरे इतने पैसे ने बैंक विच अकाउंट विच गिनती भी आ गई क्योंकि उस तरफ ध्यान है परमातमादी गल रोज रोज कर दे हैं रोज रोज कर दे हैं ध्यान विच नहीं आ रहे हैं क्यों क्योंकि उभूल गया और भूलता कोई कद है ज़िए उसनों याद नहीं कर दे हैं उदों भूलता है जिसनों उसी रोज रोज याद कर दे रही है रोज रोज याद कर दे रही है वो किस तरह भुलेगा जिसनों रोज रोज याद कर दे रही है वो थे प्रेम बन दाए है प्रेम और जिसनों याद करना ही भुल गए ते फिर वो तब भुल गया और आप जी ने कहना है याद तासी रोज कर दे मैं मन्दा आप जी रोज याद कर देओ कि इतना रोज सुन देओ कथा रोज सुन देओ पर कन आप जी दे सुन रहे ने फिर भी नहीं सुन रहे ने गुश्ता की माफ कन आप जी दे सुन रहे ने पर फिर भी नहीं सुन रहे अख्छा देखरीयान है लेकिन फिर भी नहीं देखरीयान इस तरह क्यों? कई दफा हकीकत दिगल है अपने घर दे सामने चो लंग जान देयां जाना अपने ही गर उन्द है पर अपने ही घर छटकिया के निकल जाने है अख्छा देखरीयां सन पर घर दे मोरे लंग गये ते घर दा पता नहीं अपने घर नो देख भी लेया अख्छा ने देखिया पर देख के भी नहीं देखिया क्योंकि चेतना के तेहोर सी बिरती के तेहोर सी ते आप जी जिकर बैठे हो सुन रहे हो पर सुन के भी नहीं सुन रहे हो तो इस था मकसद है जेतना के ते हो रहा है और जिस्तन इसनों कबूल कर लोगे कि हाँ बिल्कुल ठीक है सौफिस्तिकल ठीक है पर गुस्ता की माफ नहीं कर दे कबूल नहीं कर दे कथा वाचक कथा करदा सी ते कोल ही आखे एक प्रेमी बैठ जन्दा सी बिल्कुल कोल इस्टेज दे कोल बैठ जन्दा सी किसे था थे पर उसने की करना कथा दी अरमता होनी ते कथा दी अरमता दी नाल ही उसने सो जाना और दी अखवी उदों खुरनी जिनों कथा दी समावती हो रही होनी कई दफाता और गुर्राटे दी आवाज भी सुनाई दिया कर दी सुटा भी एक दिन उसनों कै दिता गुर्मक्खा सौंग गया केंदा नहीं पैसा गुर्राटे चल रहे हैं नहीं पैसा ते संगत भी हांस देन दी सी के सुटा भी पैया फिर भी मनननों राजी नहीं दो जी दफा फिर किया गुर्मक्खा तुम फिर सौंग गया करने लगे नहीं जंगा भी ते फिर सौंग गया जदो ती जी दफा फिर उसनों किया भी गुर्मक्खा जगरे आएं करने लगे नहीं कौन कंदा है क्योंकि तीजी वर ये सी अलफाज बदल दिते दो दफा किया तूं सतापिया है उकन दा नई तीजी दफा आशी पुछिया भी कुरमखा जगरे आए कन दा नई कौन कन दा है तेड़ी अंदर दी गल सी हकीकत दी गलबार है कौन कन दा है जे सुते सुते सुनोंगे नहीं सुन पाओगे सुते ता मतलब आपजी समझ लेना ए नहीं कह रही है कि अखा बंदने ते आपजी सौंगे नहीं किते चेतना किते सुती ता नहीं पाई चेतना किते बाहर ता नहीं भट करी है फिर चितना कुछ भी आप जी सुनोंगे सुन के भी नहीं सुन पाए कोज गल्ला ऐसे आउंदियाने सुन लेंदेया और इतने गहरे तलते बैठ जान देयाने और आप जी नुहुने ही ओ गल्चेते आजाएगी जो मैं अर्द कर रहे है कि आप जी दे जीवन दे विच आज तो पंज साल पहलां दस साल पहलां किसे ने कोई गल ऐसी आखी होए जे दिनाड बहुत वड़ा दुख लगिया हुए आप जीनूं हिर दे विच जखम होया हुए मैं गल कह रहे हैं आप जीनूं ओ गल्चेते आवी होई कि हाँ फलाने ने एक यासी फलाने ने एक यासी फलाने ने एक यासी जे किदर ये पुछल ये के कलदी कथा दा विचा की सी नहीं याथ बल गया कारण की है ठोकि इसनों सुनके भी नहीं सुन पाए और उसनों ना सुन दे वे भी सुन लेया जो नहीं सुनना सी वो इसनो सुन ले रहा कि हाँ इस मनुक ने मेनो एक गला की सी और कई दफा मनुक कह दें दा है वी साल पहला ऐसी गल तो आकी सी जो अजे तक मेरा जखम नहीं बरिया वी साल पहला और धानो गुरु गरिन सहब दे इलाही बोल सानू रोज जखम दे रहे ने रोज जखम दे रहे ने इत्थे जखम क्यों नहीं हो रहे है रोज गुरु सहब जी तीर मार देने बार नहीं था ये तीर है जेकर गुरु सहब जी कहा रहे ने स्वान पूँच जो बयोन सूधो बहुत जतन में कीनों ए तीर मारे पे कहरे ने कि कुत्टे दी पोंच सिद्धी नहीं होई और गुस्ताकी माफ ek इंडारेक्ट रूप विच किस नों कहरे ने है सन कहरे ने सन बुले شह भी काफ़ी रचना जिसते विच़ कहरे ने कि बुले शहा कोई वस्त विहांज ले नहीं तना भाजी ले गए कुते तैंकों उत्ते है सानु कह रहे हैं सानु कह रहे हैं तो सहिब जी कहने रहे तुँ गाप उर्खास नो ए अज विला है अज समा है और फिर ए समा कद खत्म हो जावे कुछ भी पता नहीं कुछ भी पता नहीं दूत दुशमन सब सजण होए एको स्वामी आहया जी जिसनु वसी कहने या दुशमन दूत ए मेरा दुशमन है अप जिनु इस गल्दी खबर होवेगी कि बाहर दा दुशमन इतना कुछ हानीकारक नहीं होंदा जितना अंदर दा दुशमन हानीकारक नहीं होंदे ते बाहर दा दुशमन की करेगा वद तो वद सड़े तो धन खो लेगा वद तो वद सड़े तो रुतबा खो लेगा वद तो वद सड़े शरीर नो दुख दे सक़दा और इस तो भी जिकर वद कोई दुख पहुँचान सकता है तो साड़े शरीर दा कतल कर सकता है बाहर दा दुश्मन बाहर दा वैरी पर जिटा अंदर दा वैरी है ओ तो सानों निरंकारतों ही वक्ष करके बैठा हुए जिटा अंदर दा वैरी और अंदर दा वैरी काउन है सड़ा अपना ही मन ये अपना ही मन सड़ा वैरी बन के मैठ है और जिस दिन इसनों समझा गई गुरू दे बोल सुना सुना के फिर एही मन सड़ा मित्तर बन जान जान जा क्योंकि मन ता एक ही है विचार एही विचार कदे दुश्मन सी होर पास से लए जान देसी एही विचार होन साथे बहुत चंगे होगे और अची रब दे गीतगार है होन एही विचार चल रहे हैं ने एही विचार एही विचार होन एक मैं छोटी जी अर्द करा बहावें ओ ख्वाबही सी क्योंकि गुर्बाणी देवी बोलने आओ सभागी नेंदडी है हे मेरी नेंदडी है तुम बहुत सभागी है क्यों घट तो घट नेंद विच तेरे दिदार हो जान देने ते वो नेंद भी चंगी है जे नेट देविश इस संगत कर देपाएं है वो बहुत चंगी है नेट सुभागी वामे उ सपना ही है तो बाई वीर सिंग जी कहने ने कि उस सपना भी मबार्ग है कि सपने वेच तुसी मिला असानू असी तांगल वक्री पाई नसी उता हुई पर वो वक्री गल है कि निरा नूर तुसे हत ना आए साड़ी कमदी रही कल लग 22 भाई गुर्दास जी कबित सवये विच कहन देने कि सुपन चरित्र चित्र बानिक बने बाचित्र पावन पावित्र मित्र आज मोरे आए अज सपने विचाया ते अज एक ऐसा खौब आया दास अपड़ी ही गल कर रहे है कि एक बच्चा जिस ताहले जन्म होया है एक दिन दा है ते उस बच्चे नू किसे ने मेरी जोली विचा के पादेता है जदो उस बच्चे नू मैं देखिया ते उस बच्चे दी रसना चों सुखमनी साहब दिद दा पाठ चल रहे है एक दिन दे बच्चे दा मैं हरान हो गया एक दिन दा बच्चा है इस सुखमनी साहब दा पाठ कर दा प्या है फिर सुखमनी साहब दा पाठ कर दिया कर दिया फिर इलाही की इतन शुरू कर दियंद गुर्बाणी दे बोले इतना अनत बढ़ै इतनों इस समझ मिली कि एक दिन दा बच्चा भी औनुका रहे है एक दिन दा बच्चा है उस दा शुकराना करदा पी है उसना धनवाद करदा पे आए ये पुरुखा फिर तूं किते बैठा है तू भी गा तू भी गा तो सबतों मड़ा दुश्मन कोई बाहर दुश्मन नहीं है अंदर दे दुश्मन है जिटे धारमदी दुनिया नो खो के ले जान देने ते जदों में उस मालक नो चाह लेया ते फिर दू तू दुश्मन सब सज्जन होए एको स्वामी आहया जी हो आहया तुम राद चाह लेया मैं उसनों पा लेया अंदर दुश्मन जड़े सी उस सज्जन किस तरह हो गया ने ए देखना के जदों मनुख दे जीवन विच कोई विकार पैदा होंदा है किसे वी के समदा काम, क्रोद, लोब, हंगार ए पंजधारामाने पर उननों दे पिछे एक उरजा कम कर दिये एक पावर कम कर दिये पावर ही काम बन दिये पावर ही ग्रोध दा रूप दा न कर दाए पावर ही लोब ते हंकार पावर ही मोध दा रूप है जिब पावर खतम हो जाए पंजविकार भी खतम हो जाए पर पावर नो खतम नहीं करना पावर भी दिशान नो बदलना है पहला असें सागर्द विचो नेर कड़ी सी रहिक इस्तान वल जा री सी ये डख के पानिंग परबाद हो रही हैं उलने ही असें सागर्द विचो नेर कड़ी ए खेतां मल जेड़ी और्जा सदी काम बन रही सी उस और्जा नू राम बना लो राम्दागीत गा उसे उर्जा ने दा उर्जा ओही है जेडी उर्जा क्रोध बन दी पैसी उसे उर्जा नू करुणा बना लो करुणा बना ते जेडी उर्जा मोहो दे रूप विच प्रगट ओरी सी उसे उर्जा नू प्रेम बना लो प्रेम बना जेडी उर्जा लोब दे रूप विच सी उस उर्जा नू दयादा रूप देदवो जेडी उर्जा हंकार दे रूप विच प्रगट ओरेई सी उसे उर्जा नू दीनता बनालो, निर्मानता बनालो, हलीमी बनालो, गरीबी बनालो उर्जा एक कोई है फिर अप जिनों एक खबर मिलेगी जो किछ करे सो आपे आपे बुद्ध सियानप कछू ना जापे जदों इस मंजलते पाँच गए एक होर खुशी नसीब होवेगी कि ए जितना कुछ भी होया है हे प्रभु ए तूं कीता है तूं कीता है क्योंकि एक बच्चे ने सवाल कीता सी जियाने जी जे सिम्रन दे नाल मिलदा है ते फिर गुरू दी किर्पा दी की लोड है जे किर्पा दे नाल मिलदा है तो फिर सिम्रन दी की लोड है छोटे जी बच्चे ने सवाल कुछ लिया सी और जदों सें सिम्रन कर देयां सिम्रन कर देयां कर देयां मुकाम ते पांच देयां किरपा सिम्रन दे नाली होंदी है और जदों सें किरपा होंदी है तो एक गल समझ आंदी है कि हे प्रबूर कि जो किरपा आपजी दी होई है मेरी मैनत करके नहीं होई है मैं जो सिम्रन कीता उदे करके नहीं होई है तो मेरे ते दया कीती है मेरे ते रहमत कीती है ये दो में चाहिए देने सिम्रन भी चाहिए दा है ते किर्पा उदे होंदी है क्योंकि हंकार ना आवे आपनिया संतानो आप सहाई पिरब भरम भलावा लाया जीयो अक्सर मनुक कह देंदा है कह देंदा है अपडियां संतानों आप सहाई जो उदी भगत ने है उदी सहाई उदी संगीन है होन जिकर असी संगत विच जा रहे हैं और संगत विच जानदे जानदे तो आनों चोट लगी है ते ख्याल एवी आसकदा से चंगा होंदा अज गुर्दवारे ना जानदे ये चोट ना लग दी मैं अपने बच्चे नों सकूल भेजिया बच्चे नों चोट लगी चंगा होंदा अज ना भेज दे बच्चे नों सकूल मन उको जरूर सोचता है पर एक गल बुल जानदा है जे अज संगत विच ना जानदे ता एजरी चोट लगी है इस तो दोनी चूनी चोट लग दी हो सकदा थी वद भी नुक्सान हो जानदा पर एक घटिया इस करके के गुरू की संगत विच गए है इतनी गल्चे ते रख्या करो और सिमरन कर दियां संगत कर दियां जे जीवन दी विच कोई ऐसी घटना वापरे ता ए जरूर करना के ए मेरे दाते ने बहुत बड़ी रहमत की थी बहुत बड़ी गिर्पा की थी इस ता एक उधारन देखना एक फकीज ते उधा सेवक दो में जा रहे ने बरसात होई हनेरी आई सेवक कहनदा है अपने गुरू नो महराज जदों भी मैं अपने जीवन दी गल करदा ते तुसी मनों चुप करा देंदेओ मैं कहनना साड़ा जीवन की है ता तुसी कहन देओ इंडरंकार दी खुशी है कदे कदे सानूं जे खेरात ली नहीं मिल दी मैं कहनना एकी है तामी आप जी कहा देंदे हो अज रब नो पता सी के भुखे रणा साड़ी लोड सी इस करके साड़ी जोली विच खरात नहीं भई है अज भुखे रणा भी साड़ी लोड सी रब नो पता सी सानूं ता पता नहीं सी और रब नो पता है कि अज़ जे किदरे इनाने कुछ खा लेया इना दा पेट खराब हो सकता है आज उनाने ऐसी खेड़ खेड़ी की खेड़ात ही नहीं पई जोली विच उसनों पता है तो हर रोज मैंनों चुप करा देंदा है पर अज मैं एक ऐसा सवाल पुछ रही है तेरे कुल जबाब नहीं हो करने लगे पुछ हो कहनदा है वो सामने देखो अपनी जहांपड़ी बाद मुश्कल दिन हल बनाई तो हनेरी आई है अद्धी छपरी उड़ा के ले गई होन तो सी की करना जान दे गुरू कहनदा है के हनेरी जदों आई सी बाउत ताकत थे नाल ते जदों हनेरी नो उड़ान दी कोशिश कर रही सी हनेरी कोशिश कर रही सी उड़ान दी छपरी नो पुरी ताकत लगा रही सी तो मैंनों जरूर लगजा है मेरा गोबिन आगया होएगा विछकार उसने किया होना मेरे पगतादी जौंपड़ी अधी ताँ छट दे जरूर मेरा गोविन आया हुएगा जरूर और एजिडी अधी जौंपड़ी बची है अधी छपरी बची है ये मेरे गोविन करके बची है जा उदेनाल प्रेमना होंदा ता एवी ना बच दी कितनी बड़ी गल है कितनी बड़ी गल केंदे ने उस राद जद उत्थे सुते पैने फकीर ने कह देता तो उस थांते सो जित्थे च्छत है मैं उस थांते सो वंगा जित्थे अदी ता च्छतो वेगी ते अदी अकास्ती चट ओएगी रात बरसात भी होंदी रही जदों सवेर होई ते ओ मनुख नचदा है नचदे होई की कहनदा है कहनदा है माराज अज रात जो नजारा में देखिया जीवन विच पहली दफ़ा देखिया पहली दफ़ा बरसात देविच अद्धा शरीर भीज रहे आए अद्धा सुक्का पे आए अद्धा चंदरमा दिस रहे आए अद्धा गायब है अद्धा अकास दिस रहे आए अद्धा गायब है इस नजारे नो वेखदियां वेखदियां मैं विस्माओद मंडल विच पहुंच गया हे प्रभू जे किदरे मैंनो ऐसा पता हुंदा कि अज रात ऐसा अनद आवेगा ता मैं पहला ही अपनी छपरी अद्धी भी हटा देंदा जे मैंनो पहला ही पता हुंदा था पर इतना अनद तेरा बहुत दनवाद है कि हनेरी नो भेजिया ते अद्धी छपरी उड़ा के ले गई तेरा बहुत दनवाद बहुत कितना अनद है जीवन देविच इलाही बोल सुनके तो साहिब जी गंदे ने कि अपने पगतां दी अपने प्यारियां दी ओ आप लाज रखदाए ते सारे बनम बुले के उस दे मिटा देंदाए और अपने चरणा दा आसरा देंदाए चरण कमल जन का आधारो जन केंदेने भगत नो भगत दा आसरा काने गुरू दे चरण गुरू दा शबत आठ पहर राम नाम वपारो तो ओ अठे पहर ही गुरू दा धनबाद गुरू दा शुकरन हगए फिर शुकराना कर दियां कर दियां ओ दी जोली विचे की फल नसीब होया जदु उस ती अराधना कीति उस ती नदर होई तब फल ता जोली विचे पहनदा इपहनदा पर फल किस तरह दा पया, कहें जाने, नानक, हे नानक, जदो उस दी नदर होई मेरे ते, तो फिर मेरी जोली विच फल पया, कैसा फल, नानक, नदरी, नदर, नेहाल, ये नेहाल दा फल मेरी जोली विच पयागिया कि मैं नेहाल हो गया, जो सहज शबत है, उसनों कहेंदेने स्वते ही सहज अपने आप जए अंधरों आवाज निकल दिये, सहज विचे निकल दिये, स्वते निकल दिये, अपने आप निकल दिये, कड़नी नहीं पेंदी मिठे बोल अपने आप निकल देने कड़ने नहीं पेंदे क्योंकि स्वते अंदर मिठे ही बोलने ते फिर मिठे बोलने तो मिठे ही निकलनगे मनुख अपने निजी सुभावते पहुँच गिया मूल सुभावते पहुँच गिया और एकल चेते रखना जदो मूल सुबावते पहुं जानदा है उत्ते एक घटना वापर दिये मैं ओधा भी जिकर करदा हूँ महतमा बुद्ध कोल एक पंडित आया कंठस स्यावत उसनों चारों वेत कहनदा है मैं कुछ सवाल पुछना चानदा है हाँ जी पुछलो पुछिया तो महतमा बुद्ध जी कहना लगे पुर्खा तेरा एक सवाल तिरा अपना नहीं है इस वेदा तो उपजिया होया सवाल है इस शास्त्रा तो उपजिया होया सवाल ए तिरा अपना सवाल नहीं है और येकीनन दसना एगल ठीक ये commonầs खेंड लगे हाँ माराज ए मेरा सवाल नहीं है ए वेदां चो निकलिया हुए है शास्त्रां चो निकलिया हुए है किताबां पढ़ पढ़ के सवाल पैदा हुए है महत्मा बुद्ध केंदा है मैं तेरे सवाल दा जबाब नहीं दमांगा क्योंकि सवाल तेरा अपड़ा नहीं है तेरा अपड़ा सवाल नहीं है जिस दिन अपड़ा सवाल उपजेगा उस दिन मेरा जबाब भी उपजेगा और उस जबाब नो तू सभीकार भी कर लएगा अज़ तू सभीकार नहीं करेंगा क्यों? क्योंकि सवाल शास्त्रां तो पैदा हुए है, बाहर तो पैदा हुए है, जिस दिन अंदर तो सवाल पैदा हुएगा और उस दिन मेरे को लाना है, कहने दिन माराज ठीक है, पर अंदर सवाल किस तरह पैदा हुएगा, कहने लगे कि दुनिया दी चतुराई, दा सिमरन कर और कुछ दिन एत्थे संगत गर रोज ही सिमरन दिवच जुड़दे सी रोज ही कथा सुनदे सी छे मेने बीट गए एक साल बीट गिया मातमा बुद्ध केंदेने पुरखा कोई सवाल केंड़ के माराज सवाल तो सारे ही खो गए सारे ही मिट गए जो सिमरंदी एक ऐसी जड़ी चली सवाल ही मिट गए हुण एक भी सवाल नहीं बचिया और जिड़ा कोई सवाल उत्पन भी ओन्दा है और जिस मूल चों सवाल उत्पन ओन्दा है उत्थों एक धारा जवाब दी भी आ जान्दी उतर दी भी आ जान दी है और एह हकीकत गल है जदों भी कोई सवाल उत्पन होंदा हिर दे विच्छों जबाब भी ना ली आ जान दा है पर उन्हा वास्ते जड़े संगत कर देने जड़े गुर्बानी पर देने जड़े सिम्रिन कर दे और नहीं तां कई दफ़ा कुछ प्रेमी कर देने बहुत सवाल लेके आए सी कथा दे विच्छ जबाब मिल गए बहुत सवाल लेके आए सी हुकम नामे दे विच्छ जबाब मिल गिया बहुत सवाल लेके आए सी जितनी देर बैठे गुर्बानी दा कीरतन सुन दे रहे पंज शब्द वाई सावने पड़े पंजा शब्दां दे विच मेरे ही सवालन दा जवाब से इसे नू किया वहा वहा बानी निरंकार ऐसी बानी दे नाल आप जी जुड़ के बैठे हो सहज अनंद गावेंगुन गोबिंद प्रभनानक सरब समाया जी इस गल्दी फिर खबर मिल गई कि ओ परीपूर्ण परमात्मा सारियों दे विच बैठा हुए आए और इस तरह बैठा हुए आए कि सब मैं जोत जोत है सोए जिसके चानन सब मैं चानन होए बस इस मकाम तक पहुँचना है गुरु साहब जी रेमता करन पुलाचुकांदी खिमा कल दशबद है सो सच मंदर जित सच ध्याई है ओ मंदर सचा है जिते सच दी अबादत हो रही है तो उस ते विचार कल करांगे पुलाचुकांदी खिमा करो कृपा गुरु सिमरंदे विची जिड़ो जी एको अंकार सतनाम करता पुर्ख निर्भाओ निर्वैर अकाल मूरत अजुनी सैवं गुर्परसाओ एको अंकार सतनाम करता पुर्ख निर्भाओ निर्वैर अकाल मूरत अजुनी सैवं गुर्परसाओ एको अंकार सतनाम करता पुर्ख निर्पाओ निर्वैर अकाल मूरत अजुनी सैवं गुर्परसाओ सतनाम करता पुर्ख निर्फ़ निर्वैर अकाल मूरत अजुनी सैवं गुर्परसाओ वाहे गुडूदू ठाहे गुडू औरे गुडू फिर संदरिडू